बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, साथ ही साथ बताएंगे राशि अनुसार आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शनिवार का, तारीख है 20 नवंबर 2021, मार्गशीर्ष कृष्ण प्रतिपदा पर चंद्रमा वृष राशि और रोहिणी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 9, शुभ दिशा रहेगी दक्षिण, शुभ रंग रहेगा नारंगी। राहु काल रहेगा सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दस बजकर सैंतालीस मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि और अमृत सिद्धि योग रहेंगे दिन और रात। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक। विशेष क्या है, मार्गशीर्ष का महीना प्रारंभ हो रहा है और रोहिणी पर्व है। चंद्रमा और भगवान श्री कृष्ण से संबंधित विशेष दिन है मार्गशीर्ष का महीना और रोहिणी का चंद्रमा। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी इसी से ही संबंधित। एक सवाल आपसे, क्या आप किसी भी प्रकार के मनोविकार से पीड़ित हैं? अगर ऐसा है तो राशिफल को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे मनोविकार से मुक्ति कैसे पाएंगे आप। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में मेष राशि वालों, समय लाभकारी है, छात्रों की पढ़ाई बेहतर रहेगी, घर में खुशी का माहौल रहेगा, परिवार के साथ सैर करने जाएंगे, प्रेमियों को मित्रों से सहयोग मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, धर्मस्थल में लोहबान की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, आर्थिक पक्ष मंदा रहेगा, विदेश से लाभ होगा, दफ्तर में काम से सभी संतुष्ट रहेंगे, पारिवारिक शांति रहेगी, मित्र मदद करेंगे, नए लोगों से संपर्क होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, कागज़ पर नीले पेन से श्रीम लिखकर पर्स में रखें। शुभ अंक आपके लिए छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे तीसरे राशि मिथुन यानी कि जेमिनी की। मिथुन राशि वालों, निजी कंपनी से नौकरी का ईमेल आ सकता है, मन लगाकर कामकाज निपटाएंगे, सोच सकारात्मक रहेगी, पिछले कामों से लाभ मिलेगा, लोग प्रभावित होंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वृद्ध भिखारी को उड़द दान करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, आर्थिक पक्ष अच्छा रहेगा, विवादों में जीत मिलेगी, छात्रों को करियर में अच्छी खबर मिलेगी, करीबी से उपहार मिलेगा, बच्चों के साथ समय बिताएंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, धार्मिक चित्र पर काजल चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो के। सिंह राशि वालों, हर कारोबारी फैसला सोच समझ कर लें, काम में जल्दबाजी से नुकसान हो सकता है, रिश्तेदारों के साथ अनबन के योग हैं, नकारात्मक बातों पर भरोसा ना करें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पीपल पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल।
बात करेंगे राशि नंबर छह कन्या यानी वर्गों की। कन्या राशि वालों संतान की सफलता से खुश रहेंगे, कामकाज में मदद ना मिलने से परेशान रहेंगे, पिता से अनबन के योग हैं, गुस्से पर काबू रखें, मनोदशा खराब रहेगी। छोटा सा उपाय जरूर करें, काली सरसों कर्पूर से जलाकर धूप करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों व्यवसाय में अचानक लाभ के योग हैं, दफ्तर में बॉस खुश रहेंगे, मन में नए नए विचार आएंगे, कुछ नया करने की कोशिश करेंगे, दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, जेब में सिक्के रखें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों थोड़े भावुक रहेंगे, उलझे हुए मामले सुलझेंगे, बिना सोचे समझे घरेलू फैसले ना लें, पारिवारिक मतभेद के योग हैं, आर्थिक स्थिति प्रतिकूल रहेगी। छोटा सा उपाय जरूर करें, गरीब बच्चे को काली द्राक्ष यानी कि काली किशमिश जो है वो दान करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों आर्थिक क्षेत्र में स्थिरता आएगी, उलझनें कम होंगी, परिवार का माहौल सुखद रहेगा, दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी, प्रेमी जोड़ों की शाम रसिक रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पूजा घर में पीपल का पत्ता चढ़ाएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की। मकर राशि वालों आर्थिक योजना में बदलाव लाएंगे, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, मित्रों की मदद से काम पूरे होंगे, भावुक होकर फैसले ना लें, समाज में सम्मान बढ़ेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, काली मिर्ची का सेवन करें किसी भी प्रकार में। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों दफ्तर में प्रदर्शन ठीक रहेगा, सहकर्मी सहयोग देंगे, बिना सोचे समझे बोलने से बने बनाए प्रेम संबंध बिगड़ जाएंगे, राज की बातें गुप्त रखें, सेहत हालांकि ठीक रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, काले रंग के कपड़े पहने। शुभ अंक आपके लिए आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों भागीदारी में नया काम शुरू करने से लाभ होगा, बहुत व्यस्त रहेंगे, अधिकतर काम सरलता से पूरे होंगे, आत्मविश्वास से कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, बालकनी या छत पर तेल का दीपक करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तो दोस्तों अब समय आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो मनोविकार से मुक्ति दिलाए। एक तो रोहिणी नक्षत्र है, रोहिणी पर्व है और मार्गशीर्ष महीना, अगहन महीना जो है वो शुरू हो गया है। ऐसे में भगवान श्री कृष्ण और चंद्र का यानी कि कृष्ण चंद्र का जो विशेष पूजन किया जाता है, एक विशेष उपाय करें वो ये कि दूध में अपनी छाया देख लें और ये छाया देख करके श्री कृष्ण पर चढ़ाएं और चढ़े हुए दूध से चंद्रदेव को अर्घ दें और एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम श्रीम श्रीधराय नमः। आश्वस्त करता हूं मनोविकार से निश्चित मुक्ति मिलेगी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।